इस तार से बनी चिपकली को बनाने के लिए आपको एक तार को मोड़ कर इसमें डबल क्रेंग बनाना होगा इसे पकड़ से मोड़ें ये इसका बाहरी जिस्म है और ये इसका अंद्रूनी धाचा है पैरों के साथ अब यहाँ पर आपको नजर आ रहा है दोनों क्रैंकों में जिस्म नस्ब किये हुए हैं ये इसका मुकमल ढाचा है जब आप हैंडल को घुमाते हैं तो दर्मियान वाला क्रैंक वाला तार घूमता है और चारो पैर इस तरह से चलते हैं के जैसे चिपकली दिवार पर चड़ रही है यहां पर करीब से आप इसे धीमी रफतार में चलते हुए देख सकते हैं अब सिर्फ एक हैंडल को घुमाते जाएं और ऐसा महसूस होता है के चिपकली दिवार पर चड़ रही है है ना बिलकुल आसान